तो हाय एवरीवन, जैसा कि आप सबको पता ही है और स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आजकल आ रहा है बहुत ही अच्छा अच्छा फ्रेश फ्रेश Mint या पुदीना। तो देखिए, मैं जो है खाने की बहुत ही बड़ी शौकीन हूँ, तो मुझे पुदीने से बड़ा ही प्यार है। तो मैंने उसे अच्छे से दो बंच थे बहुत ही अच्छे बड़ी बड़ी लीव्स में फ्रेश एकदम, मैंने उन्हें क्लीन कर लिया है और अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसको हम पूरे साल के लिए रखने वाले हैं cubes फॉर्म में। तो सबसे पहले मैं आइस ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैं सिर्फ पुदीने को पीसना चाहती हूँ। अब थोड़ा सा पानी ऐड करना पड़ता है, मैंने आइस कर लिया ताकि अच्छे से हो जाए, वरना जल्दी से ग्राइंड होता नहीं है ना बेस के बिना। अब मैं इसमें मिर्ची विर्ची कुछ ऐड नहीं करना चाहती हूँ क्योंकि कभी कभी कुछ ड्रिंक्स में, मीठे में, डेजर्ट्स में भी मैं इसे ऐड करती हूँ, तो इसलिए आप चाहें तो मिर्ची ऐड कर सकते हैं। अब देखिए ये पिस गया है अच्छे से, तो आपको क्यूब फॉर्म में इसे सेट कर लेना है। तो आ, आपको मैंने पहले भी दिखाया कि धनिया भी मैंने अलग से किया, तो ये चीज़ें क्या होता है कि सब ऑप्शंस में काम आ जाती हैं, तो इसलिए चटनी में ऐड करनी है एक क्यूब निकाल के ऐड कर लूँगी। जैसे मुझे शिकंजी में करनी है एक क्यूब ऐड कर सकती हूँ, लेकिन अगर मिर्ची ऐड की तो नहीं कर पाऊँगी। <laughs> तो मैं ये ऑप्शन सोच कर सिर्फ Mint का ही पेस्ट ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे से फ्रोजन कर लेंगे। जब cubes बन जाएंगी तो बस उसे निकाल के अच्छे से जिप लॉक बैग में आप प्रिजर्व कर लें पूरे साल के लिए। एंड ट्रस्ट मी, सबसे पहले मैं ये करती हूँ। अभी दो बंच मंगाए, दोनों को सेट कर दिया, अब दो बंच मंगा के अच्छे से ड्राई कर लूँगी क्योंकि Mint पाउडर बहुत सी रेसिपीज़ में, चटनी में पूरी साल काम आता है और इतनी स्ट्रॉन्ग होती है उसकी फ्रेगनेंस और टेस्ट, तो एक क्यूब भी डालो तो टेस्ट आ जाता है। लेकिन यस, मतलब चाहिए ज़रूर होता है मुझे, सच में मुझे बहुत पसंद है और सारा ही खाना पसंद है। ये नहीं कहूँगी कि मुझे सिर्फ पुदीना पसंद है, मेरे को खाना बनाना और खाना खाना दोनों बहुत ज़्यादा पसंद है। Cooking and I am big big वाली फूडी। तो देखिए, और जैसा कि मैंने पीछे भी कहा था आपको सिलिकन्स के बोर्ड ले लेंगे तो एकदम ईजीली ना निकल जाता है, तो आप इजीली इसे निकाल सकते हो। मैंने बहुत सारे ऐड किए, दो बार में सेट हुई छः ट्रे मैंने <laughs> अच्छे से सेट करके दो चार घंटे आप जब सेट हो जाता है जब तक रखिए, और फ्रीज़र में सेट होने के लिए रखने के बाद जब सेट हो जाएगी तो आप रख लीजिए। मैंने इस बार ऑलरेडी टमाटो प्योरी के और ये रखे थे, तो मेरे पास जिप लॉक बैग का ऑर्डर कर रखा था तो डिलीवरी नहीं हुई, तो एक जिप लॉक बैग था, बाकी मैंने ग्लास कंटेनर में फिल कर लिया जो मैं आपको आगे दिखाने वाली हूँ। तो देखिए सिलिकॉन मोल्ड का आप देख पा रहे हैं कि कितना ईजीली निकल जाता है, बस ये फ़ायदा होता है, बाकी ऐसा कुछ नहीं है। नॉर्मली आप जो आइस ट्रेज होती हैं आपके घर पे आप उनमें सेट कर सकते हो। ये देखिए थोड़ा सा मशक्क़त करनी पड़ती है, आप देख पा रहे हैं कैमरे पे। <laughs> तो बस, तो ये है जी, देखिए कितनी सारी क्यूब बन गई हैं दो बंच में ही, डबल इसका, क्योंकि ये मैं एक पोर्शन आपको दिखा रही हूँ, तीन ट्रेज मैंने बाद में और सेट की थी, तो मेरे लिए मेरी छोटी फैमिली बहुत है, तो इस तरीके से आप सेट कर सकते हैं। Trust me this is so useful, आधा काम आसान हो जाता है। एक धनिया की क्यूब सेट कर रखी है वो ऐड की, एक ही ऐड की और बस हो गया चटनी का। तो बहुत ही ईजी प्रोसेस हो जाता है। तो होप सो कि आपको पसंद आया होगा। बस इसे सेट अच्छे से कर दीजिए। देखिए जिपलॉक में कर सकते हैं, बची हुई मैंने इस तरीके से ग्लास कंटेनर में कर दिया। आप किसी भी स्टोरेज बॉक्स में करके आप रख सकते हैं सेट। और बाकी देखिए डिपेंड करता है, मेरे पास बड़ा फ्रिज है तो जितना स्टोरेज आपके पास है उसके अकॉर्डिंग आप सेट कर सकते हैं।